ओम सांती आज 29 जनवरी 2021 की मुडली में बाबा ने कहा मीठे बच्चे ग्रेट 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 ग्रेंड फादर अर्था सर्व धर्म पिताओं का भी आदी पिता है प्रजा पिता ब्रह्मा जिसके अक्यूपेशन को तुम बच्चे ही जानते हो प्रस्न है आज का कर्मों को स्रिष्ट बनाने की युक्ति क्या है उत्तर है इस जनम का कोई भी करम बाब से छिपाओ नहीं स्रीमत के अनुसाय करम करो तो हर करम स्रेष्ट होगा सारा मदार करमों के उपर है अगर कोई पाप करम करके छिपा लेते तो उसका सो गुना डंड पड़ता पाप बुद्धी को पाते रहते बाप से योग तूट जाता फिर ऐसे छिपाने वालों की सत्यनास हो जाती इसलिए सच्चे बाप के साथ सच्चे रहो अब सुनते हैं मुडली विस्तार से ओम सांती मीठे मीठे सिकिल अदे बच्चे यह तो समझते हैं इस पुरानी दुनिया में अब थोड़े दिन के हम मुसाफिर है दुनिया के मनुष्य तो समझते हैं चालिस हजार वर्ष यह और रहने का है तुम बच्चों को तो निश्से है ना ये बाते भूलो नहीं यहां बैठे हो तो तुम बच्चों को अंदर में बहुत गदगद होना चाहिए इन आखों से जो कुछ देखते हो यह तो विनास होने का है आत्मा तो अविनासी है यभी बुद्धी में हैं हम आत्मा ने पूरे 84 जनम लिये हैं अब बाप आया है ले जाने के लिए पुरानी दुनिया जब पूरी होती है तब बाप आते हैं नई दुनिया बनाने नई दुनिया से पुरानी फिर पुरानी दुनिया से नई दुनिया इस चक्र का तुमारी बुद्धी में ग्यान है अनेक बार हमने ये चक्र लगाया है अभी ये चक्र पूरा होता है फिर नई दुनिया में हम थोड़े से देवता ही रहेंगे मनुस्य नहीं होंगे अभी हम मनुस्य से देवता बन रहे हैं ये तो पक्का निश्य है ना बाकी कर्मों पर ही सारा मदार है मनुष्य उल्टा करम करते हैं तो वह अंदर खाता जरूर है इसलिए बाप पूचते हैं इस जनम में ऐसे कोई पाप तो नहीं किये हैं यह है ही छिछी रावन राज्य यह भी तुम समझते हो दुनिया नहीं जानती कि रावन किस चीज का नाम है बापूजे कहते थे राम राज्य चाहिए परन्तु अर्थ नहीं समझते थे अब बहत का बाप समझाते हैं राम राज्य किस प्रकार का होता है यह तो दुन्दकार दुनिया है यह तो दुन्दकारी दुनिया है अभी बहत का बाप बच्चों को वर्षा दे रहे हैं बाप के सहारे बिगर तुम विशे वेतर्णी नदी में गोते खाते रहते थे आदा कलब है ही भक्ती ज्यान मिलने से तुम नई दुनिया सत्यूग में चले जाते हो अभी तुम बच्चों को ये निश्चे है हम बाबा को याद करते करते पवित्र बन जाएंगे फिर पवित्र राज्य में आएंगे ये ज्यान भी अभी पुर्सोतम संगम युग पर तुमको मिलता है यह है पुर्सोतम संगम युग जबकी तुम चिछी से गुलगुल काटों से फूल बन रहे हो कौन बनाते हैं बाप बाप को जाना है हम आत्माओं को वह बहत का बाप है लोकिक बाप को बहत का बाप नहीं कहेंगे पारलोकिक बाप आत्माओं के इसाब से सबका बाप है प्रिब्रह्मा का भी occupation चाहिए न तुम बच्चे सब का occupation जान चुके हो विष्णु के भी occupation को जानते हो तुम तो जानते हो न अब या आने के बाद तो बाबा कहते हैं सब जान चुके हो विष्णु के भी occupation को जानते हो कितना सजा हुआ है स्वर्ख का मालिक है न यह तो संगम का ही कहेंगे मूल वतन, सुख्स्म वतन, इस्तुल वतन वह भी संगम में आते हैं न बाप समझाते हैं पुरानी दुनिया और नई दुनिया का यह संगम है पुकारते भी हैं हे पतित पावन आओ पावन दुनिया है नई दुनिया और पतित दुनिया है पुरानी दुनिया यह भी जानते हो बहत के बाप का भी पार्ट है Creator, Director है ना सब मानते हैं तो जरूर उनकी कोई तो activity होगी ना उनको आदमी नहीं कहा जाता है उनको तो सरीर नहीं है बाकी सब को या तो मनुस्य या देवता कहेंगे सिभ बाबा को तो ना देवता ना मनुस्य कह सकते क्योंकि उनको सरीर ही नहीं है यह तो temporary लिया है किसका ब्रह्मा बाबा का तन खुद कहते हैं मीठे मीठे बच्चों को मैं सरीर बीगर राज यो कैसे सिखलाउ मुझे मनुस्य ने ठिक कर बित्तर मैं कह दिया है परन्तु अभी तो तुम बच्चे समझते हो मैं कैसे आता हूँ अभी तुम राज यो क सीख रहे हो कोई मनुस्य तो सिखला न सके देवताओने सत्योगी राजाई कैसे ली जरूर पुर्सोत्म संगम योग पर राज योग सिखे होंगे तो यह सिमरन कर अभी तुम बच्चों को अथा खुसी होनी चाहिए हमने अब 84 का चक्र पूरा किया है बाप कल्प कल्प आते हैं बाप खुद कहते हैं यह बहुत जन्मों के अंत का जनम है स्री क्रश्न जो प्रिंस्क था सत्यूक का वही फिर 84 का चक्र लगाते हैं तुम स्रीव के तो 84 जनम बताएंगे नहीं तुमारे में भी नंबर वार पुर्सात अनुसार जानते हैं माया बहुत कड़ी है किसको भी छोड़ती नहीं यह बाप अच्छे रिती जानते हैं ऐसे मत समझो बाप कोई अंतरियामी है नहीं सबकी अक्टिविटी से जानते हैं समाचार आते हैं माया एकदम कच्छा पेट में डाल देती है ऐसी बहुत बाते तुम बच्चों को मालूम नहीं मालूम नहीं पढ़ती बाप को तो सब मालूम पढ़ता है मनुष्य फिर समझते हैं बाबा अंतर्यामी है बाप कहते हैं मैं अंतर्यामी नहीं हूँ हर एक की चलन से सब मालूम पढ़ता है बहुत छीची चलन चलते हैं बाप बच्चों को खबरदार करते हैं है किसी न किसी रूप में एकदम हप कर लेती है फिर भल बाप समझाते हैं तो भी बुद्धी में नहीं बैठता इसलिए बच्चों को बहुत खबरदार रहना है काम महासत्रू है मालूम भी न पड़े कि हम विकार में गए हैं ऐसे भी होता है इसलिए बाप कहते हैं कुछ भ भूल आदी होती है तो साप बताओ छिपाओ मत नहीं तो सो गुना पाप हो जाएगा जो अंदर में खाता रहेगा एकदम गिर पड़ेंगे सच्चे बाप बाप कहते हैं सच्चे बाप के साथ बिलकुल सच्चा होना चाहिए नहीं तो बहुत बहुत गाटा है माया इस समय तो बहुत कड़ी है ये रावन की दुनिया है हम इस पुरानी दुनिया को याद ही क्यों करें हम तो नहीं दुनिया को याद करें जहां अब जा रहे हैं ब आप नया मकान बनाते हैं तो बच्चे समझते हैं ना। हमारे लिए मकान बन रहा है। कुसी रहती है। यह है बहत की बात। हमारे लिए नई दुनिया स्वर्ग बन रही है। स्वर्ग में जरूर मकान भी होंगे रहने के लिए। अब हम नई दुनिया में जाने वाले हैं जितना बाप को याद करेंगे उतना गुल-गुल फूल बनेंगे हम विकारों के वस काटे बन गए थे बाप जानते हैं माया आधा को तो एकदम खा जाती है तुम भी समस्ते हो, जो नहीं आते हैं, वह तो माया के वस हो गए ना, बाप के पास तो आते नहीं ऐसे माया बहुतों को हप कर लेती है बहुत अच्छे अच्छे करकर जाते हैं, हम ऐसे करेंगे, यह करेंगे बाबा कहते हैं बच्छे आते हैं और क्या क्या कहते हैं कि हम ऐसे करेंगे यह करेंगे हम तो यग्य के लिए प्राण देने के लिए तैयार है आज वह है नहीं बाबा कहते हैं आज वह छोड़ के चले गए तुमारी लड़ाई है ही माया के साथ दुनिया में ये कोई नहीं जानते माया के साथ लड़ाई कैसे होती है अभी तुम बच्चों को बाप ने ग्यान का तीसरा नेत्र दिया है जिस से तुम अंध्यारे से सोजरे में आ गए हो माया को ही ये ग्यान नेत्र देते हैं आत्मा को ही एज्ञान नित्र दिते हैं तब बाप कहते हैं अपने को तुम आत्मा समझो बहत के बाप को याद करो बक्ती में तुम याद करते थे न कहते भी थे आप आएंगे तो बलियार जाएंगे कैसे बलियार जाएंगे यह थोड़ी जानते थे अभी तुम समझते हो, हम जैसे आत्मा है, वैसे बाब भी है बाब का है आलोकिक जनम तुम बच्चों को कैसे अच्छी रिती पढ़ाते हैं खुद कहते हो ये तो वही बाब है, जो कल्प कल्प हमारा बाब बनते हैं हम भी बाबा बाबा कहते हैं, बाब भी बच्चे बच्चे कहते हैं, वही टीचर के रूप में राज्योग सिखलाते हैं, और तो कोई राज्योग सिखला न सके, विश्व का तुमको मालिक बनाते हैं, तो ऐसे बाब का बन कर फिर उसी टीचर की सिक्सा भी लेनी चाहिए न, खुसी से गदगद होना चाहिए बाबा कहते हैं ऐसे टीचर की सिक्षा लेनी चाहिए और खुसी में गदगद होना चाहिए अगर छीची बना तो फिर वह खुसी आएगी नहीं बल कितना भी माथा मारें फिर जैसे वह हमारा जाती भाई नहीं यहां मनुस्यों के कितने सरनेम होते हैं, तुमारा सरनेम देखो कितना बड़ा है, यह है बड़ेते बड़ा ग्रेट ग्रेट ग्रेंट फादर ब्रह्मा, उनको कोई जानते ही नहीं, सिव बाबा को तो सर्विव्यापी कह दिया है, ब्रह्मा का भी किसको पता नहीं पड़ता चित्र भी है ब्रह्मा, विष्णु, संकर के ब्रह्मा को सुक्ष्णु वतन में ले गए है बायोग्राफि कुछ नहीं जानते सुक्ष्णु वतन में ब्रह्मा को दिखाते है फिर प्रजापिता ब्रह्मा कहां से आएगा वहाँ बच्चे एडॉप्ट करेंगे क्या किसको भी पता नहीं है प्रजा पिता ब्रह्मा कहते हैं परंतु बायोग्राफी नहीं जानते बाबा ने समझाया है यह हमारा रत है बहुत जन्मों के अंत में हमने यह आधार लिया है यह पुर्सोतम संगम योग गीता का एपिसोड है पवित्रता भी मुख्य है पतिस से पावन बनना कैसे है यह दुनिया में किसको भी पता नहीं है सादू संत आदी कभी ऐसे नहीं कहेंगे कि देह सहित सब को भूलो एक बाप को याद करो तो माया के पाप करम सब बस्म हो जाएंगे कोई गुरू ऐसे कभी नहीं कहेंगे बाप समझाते हैं यह ब्रह्मा कैसे बनता है छोटे पन में गावडे का छोरा था छोरा से जनम लिये हैं फश्ट से लेकर लाश्ट तक तो नई दुनिया सोफिर पुरानी हो जाती है अभी तुम बच्चों की बुद्धी का ताला खुला है तुम समझ सकते हो दारना कर सकते हो अभी तुम बुद्धीवान बने हो आगे बुद्धी हीन थे यह लक्षमी नारण बुद्धीवान है और यहाँ बुद्धिहीन है सामने देखो ये पेराडाइस के मालिक है न क्रस्नस्वर का मालिक था फिर गावडे का छोरा बना है तुम बच्चों को ये धारन कर फिर पवित्र भी जरूर बनना है मुक्य है ही पवित्रता की बात लिखते भी हैं बाबा माया ने हमको गिरा दिया आखे क्रिमिनल बन गई बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो बस अब तो घर जाना है बाप को याद करना है थोड़े टाइम के लिए सरीर निर्वा के लिए करम कर फिर हम चले जाते हैं इस पुरानी दुनिया के विनास के लिए लड़ाई भी लगती है यह भी तुम देखना कैसे लगती है बुद्धी से समझते हैं हम देवता बनते हैं तो हमको नई दुनिया भी चाहिए इसलिए विनास जरूर होगा हम अपनी नई दुनिया इस्तापन कर रहे हैं स्रीमत पर बाप कहते हैं मैं तुम्हारी सेवा में उपस्तित होता हूँ तुमने डिमांड की है कि हम पतीतों को आकर पावन बनाओ तो तुम्हारे कहने से मैं आया हूँ तुमको रास्ता बताता हूँ बहुत सहच बाब के next है क्रश्न यह परमदाम का मालिक वह विश्व का मालिक सुक्स्न वतन में तो कुछ होता ही नहीं है सभी से number one है स्री क्रश्न जिसको बहुत प्यार करते हैं बाकी तो पीछे पीछे आएं हैं स्वर्ग में तो सभी जान न सके तो मीठे मीठे बच्चों को हड़ी खुशी रहनी चाहिए आर्टिफिस्यल खुशी नहीं चल सकती बाहर से किस्म किस्म के बच्चे बाबा के पास आते थे कब पवित्र नहीं रहते बाबा समझाते थे विकार में जाते हो तो फिर आते क्यों हो कहते थे क्या करें रह नहीं सकते रोज आता हूँ न जाने कब कोई ऐसा तील लग जाए आप बिगर सद्गती कौन करेंगे आकर बैठ जाते थे माया बड़ी प्रबल है निश्य भी होता है बाबा हमको पतिस से पावन गुल-गुल बनाते हैं परन्तु क्या करें फिर भी सच तो बोलता था अब जरूर वह सुदर गया होगा उनको ये निश्य था इन द्वारा ही हम सुदरेंगे इस समय कितने एक्टर्स है ये के फिचर्स न मिले दूसरे से फिर कल्प बाद उस ही फिचर्स से पार्ट रिपीट करेंगे आत्मय तो सब फिक्स है ना सबी एक्टर्स बिल्कुल एक्टूरेट पार्ट बजाते रहते हैं कुछ भी फरक हो नहीं सकता सबी आत्मय अविनासी है उनमें पार्ट भी अविनासी नूंदा हुआ है कितनी समझाने की बाते हैं कितना समझाते हैं फिर भी भूल जाते हैं, समझा नहीं सकते हैं, यह भी ड्रामा में होना है, हर कलप राजाई तो इस्तापन होती ही है, सत्युग में आते ही थोड़े हैं, सो भी नंबर वार, यहां भी नंबर वार है न, एक का पाट एक ही जाने, दूसरा कोई जान नहीं सकता, अच्छा मीठे मीठे सिकिल अदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते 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 सदा रहेंगे हस्ते हस्ते बन जाएंगे फरिस्ते वहा बाबा वहा वहा मेरा भाग्य अब पूरी मुड़ी मैं से धारना के लिए मुक्य सार है पहला पॉइंट सच्चे बाप के साथ सदा सच्चा रहना है बाप पर पूरा पूरा बलिहार जाना है दूसरा पॉइंट है धारना का ग्यान को धारन कर बुद्धी वान बनना है अंदर से हड़ी जिगरी खुसी में रहना है कोई भी स्रीमत के विरूद काम करके खुसी गुम नहीं करनी है अब मिठे बाबा का मिठा वर्दान है ग्यान की गुई बातों को सुनकर उन्हें सुरूप में लाने वाले ग्यानी तु आत्मा भव विस्तार है ग्यानी तु आत्मा हर बात के शुरूप का अनूभव करती है जैसे सुनना अच्छा लगता है गुई भी लगता है लेकिन सुनने के साथ साथ समाना अर्थार्थ शुरूप बनना इसका भी अब्यास होना चाहिए मैं आत्मा निराकार हूँ यह बार-बार सुनते हो लेकिन निराकार इस्तति के अनुबवी बन कर सुनो जैसी पॉइंट वैसा अनुबव इस सुद्ध संकल्पों का खजाना जमा होता जाएगा और बुद्धी इसी में बीजी होगी तो व्यर्थ संकल्पों से सहज किनारा हो जाएगा स्लोगन है नौलेज एवं अनुबव की डबल अथोरेटी वाले ही मस्ट फकीर रमता योगी है अच्छा ओम सान्ती